झारखंड सरकार की नियोजन नीति को देखते हुए झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा हिंदी विषय को हटाने एवं उर्दू को शामिल किए जाने को चुनौती देते हुए झारखंड उच्च न्यायालय के समक्ष रमेश हंसदा एवं अन्य के द्वारा एक याचिका दायर की गई है, जिसमें कहा गया है कि उर्दू को राजनीतिक मंशा के कारण इसमें शामिल किया गया है और हिंदी की कटौती की गई है, जो कि संविधान की मूल भावना के विरुद्ध है। ज़्यादातर विद्यालयों में हिंदी माध्यम से पढ़ाई की जाती है सरकारी विद्यालयों में। उर्दू विषय एक खास तबके एवं खास वर्ग के लोगों के लिए मदरसे में पढ़ाई जाती है। इसको ध्यान में रखते हुए हिंदी विषय को नहीं हटाने की मांग की गई है। उस याचिका में बताया गया है कि सरकार की नियोजन नीति जो नई आई है, नई नियोजन नीति में हिंदी विषय की कटौती की गई है।